महेंद्र बाहु बली के राज्य सिंहासन पर बैठने के बाद महेश्मती का सुवर्ण युप फिर से लौट आया था लेकिन उसी के साथ महेश्मती के शत्रू को भी मालूम था कि अभी महेश्मती उस दौर से गुजर रहा है जब वो सबसे ज्यादा कमजोर है महेश्मती की असंख्य प्रजा और मान और प्राण की रक्षा करूंगा और इसके लिए अपने प्राणों की आभुटी भी देनी पड़े तो मैं पीछे नहीं हटूंगा शक्ति से नहीं है उद्धी से काम है उद्धी से काम है जहन की सास लो लेना पीटा आगा लेकिन शक्तिरों को ये मालूम नहीं की हमारे राजा महेंद्र बाहुबली अब लोट आए हैं लेकिन शक्तिरों की आए हैं